High school classes के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, हम आपको इस वीडियो में आपके प्रोज सेक्शन से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर है सारे क्वेश्चन आंसर बताने वाले हैं। इस वीडियो में बताए गए क्वेश्चन को आप अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो डेफिनेटली आपके इंग्लिश में अच्छे मार्क आएंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन प्रेस करें। देखिए, आपका जो पहला चैप्टर है आपके प्रोज सेक्शन से वो है the fun they had. इससे जो क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, तो फर्स्ट क्वेश्चन VVI है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा है? How old are Margie and Tommy, what subjects did they learn. मतलब इन दोनों की आयु कितनी थी और कौन कौन सा सब्जेक्ट ये दोनों सीखे। ठीक है, तो आपको सिंपली लिख देना है Margie is 11 and Tommy is 13, they learn maths, geography and history. ठीक है, तीन सब्जेक्ट उन्होंने सीखा, मैथ्स, ज्योग्राफी और हिस्ट्री। अगला प्रश्न है what is Telebook, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी तैयार कर लीजिएगा। 2022-23 में आ चुका है आपके एग्जाम पे। क्या लिखा है? A telebook is a book that can be displayed on a screen for educating और इंटरटेनिंग पीपल। ठीक है, टेलीबुक ऐसी पुस्तक है जो लोगों को शिक्षित करने के लिए ना अपने स्क्रीन पे क्या करती है, इंटरटेनिंग और एजुकेटिंग वीडियो प्रोवाइड कराती है। अगला प्रश्न आप लोग के सामने है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए क्वेश्चन नंबर 4 क्या लिखे है, why did Margie's mother send for country inspector. मतलब कंट्री इंस्पेक्टर के पास क्यों भेजा गया। ठीक है, तो आपको लिखना है Margie's mother sent her for the country inspector. देखिए आपका तो यहाँ से यहाँ तक ये आपका क्वेश्चन ही हो गया। ठीक है, तो ये लिखना है। इसके बाद as Margie had been doing the geography test every badly given by the mathematical teacher. ठीक है, इसमें आपको क्या लिखना है, मार्गी की माँ ने उसे निरीक्षक के पास इसलिए भेजा क्योंकि मार्गी अपने मशीनरी अध्यापक द्वारा दिए गए भूगोल के टेस्ट में बहुत ख़राब कर रही थी। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको अच्छे से लर्न करना है, तैयार करना है। अगला जो आपका क्वेश्चन है क्या लिखा हुआ है देखिए, how does Tommy describe the old kind of school. ठीक है, टॉमी के पुराने ज़माने के स्कूल कैसे वर्णन करता है, इसको भी देख लीजिएगा। ये आपके सामने आंसर रहा। ठीक है, ये आप आंसर देख लीजिए। इसके बाद जो लॉन्ग आंसर है, तो लॉन्ग आंसर आपका केवल एक आना है आपके प्रोज सेक्शन से। तो आपको क्या करना है डियर स्टूडेंट, किन्हीं दो चैप्टर याद रखिएगा, किन्हीं दो चैप्टर के सारे क्वेश्चन आंसर आप कंप्लीट कर लेंगे तो आपसे जो लॉन्ग आंसर है वो आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं लॉन्ग आंसर। पहला है what did the country inspector do, country inspector ने क्या किया, इसको याद करना है। इसके बाद आपका जो अगला प्रश्न है देखिए वो ये है। ठीक है, who are Margie and Tommy, how old are they. ठीक है, तो इसको भी याद कर लेना है।
अब हम सीधा चलते हैं डियरेस्ट आपके next chapter the sound of music, ठीक है। तो इसको देख लीजिए, इससे हमेशा एक क्वेश्चन आता है। देखिए 2022 और 2023 में एक क्वेश्चन आया है, तो कौन से क्वेश्चन आपके आ सकते हैं। पहला क्वेश्चन है when was Evelyn's deafness first noticed, when was it confirmed, मतलब एवलिन के बहरेपन के बारे में कब पता चला और इसकी पुष्टि कंफर्मेशन कब हुई, ठीक है। तो क्या लिखना है, एवलिन्स डिफेस, ठीक है, deafness was first noticed at age of 8, जब 8 साल की तो पहली बार नोटिस किया गया। It was confirm when she was 11, और जब वह 11 साल की हो गई तो कंफर्म हो गया कि वो क्या है, डेफनेस है। अगला क्वेश्चन है who help her to continue with music, what did he do and say, तो ये क्वेश्चन भी आपको लर्न करना है। अगला क्वेश्चन है आपका why did Aurangzeb ban the playing of Pungi, most important 2023 में आ चुका, आप देख सकते हैं। इसके बाद जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट, क्या लिखे है, where was the shehnai played traditionally, how did Bismillah Khan change this, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपको लर्न करना है। इसके बाद आपका जो अगला क्वेश्चन है question number 5, where did Bismillah Khan play the shehnai on 15 August 1947, why was the event historic, ये भी याद करना है, ठीक है। 15 अगस्त 1947 को बिस्मिल्लाह खान ने शहनाई कहाँ बजाई, ये घटना ऐतिहासिक क्यों थी। इसके बाद लॉन्ग आंसर में आपको एक क्वेश्चन आना है, तो मैंने आपको बता दिया, आप किसी भी चैप्टर के सारे लॉन्ग आंसर किन्हीं दो चैप्टर के कर लीजिए, एक क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा। क्या लिखा है, how does Evelyn her music, 2022-23 में आ चुका है, इसको याद कर लीजिएगा, इस वर्ष भी आ सकता है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पे। तो अगले जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सीधा हम चलते हैं अगले चैप्टर से देखते हैं क्या लिखा है, the little girl, ठीक है, छोटी लड़की। तो पहला आपका जो क्वेश्चन है, who were the people in Kezia's family, Kezia की फैमिली में कौन कौन था, तो आपको लिखना है father, mother, grandmother and she herself, ठीक है। अगला, why was Kezia afraid to her father, what was his routine on Sunday, ठीक है, मतलब केजिया जो है अपने पिता से क्यों डरती थी और उसके संडे का जो रूटीन था वो कैसा था। तो because she was very strict, उसके पिताजी ना बहुत स्ट्रिक्ट थे, जिस वजह से वो अपने पिताजी से डरती थी। He always use to give commands to everyone in the house, और वह क्या करते थे, हमेशा सबको घर में आदेश देते थे, जिस वजह से केजिया अपने पिताजी से डरती थी, ठीक है। Next question is, in what ways did Kezia's grandmother encourage her to get to know her father well, तो ये क्वेश्चन भी आपको लर्न करना है। इसके बाद देखिए आपके जो लॉन्ग आंसर हैं, तो ठीक है, इसके बाद कुछ और इम्पोर्टेंट हैं, तो फर्स्ट नंबर आपको देख लेना है, सेकेंड भी देख लेना है, दोनों इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपका अगला चैप्टर है अ ट्रूली ब्यूटीफुल माइंड, ठीक है। इससे आपको जो प्रश्न लर्न करने हैं, पहला है why did Einstein leave the school in Munich, ठीक है, म्यूनिक में उन्होंने स्कूल क्यों छोड़ा, तो ये क्वेश्चन आपके सामने रहा, ठीक है, इसको तैयार करना है। What did Einstein call his desk drawer at the patent office, why, ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी आपको याद करना है। How did Einstein react to the bombing of Hiroshima of Nagasaki, मतलब हिरोशिमा और नागासाकी पर बम गिराने की घटना पर आइंस्टीन की क्या प्रतिक्रिया थी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जरूर याद कर लीजिएगा। इसके बाद क्या लिखा है, Why did Einstein write a letter to Franklin Roosevelt, ठीक है, रूजवेल्ट को उन्होंने लेटर क्यों लिखा, ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, इसको भी देख लीजिएगा। इसके बाद चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला आपका चैप्टर है the snake and the mirror, ठीक है, सांप और दर्पण। इससे जो क्वेश्चन आते हैं जनरली, ठीक है, इससे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में नहीं पूछे गए हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया 2023 में, describe the doctor's house, doctor के घर का वर्णन करना है, तो इसको भी आप देख लीजिएगा। इसके बाद हम सीधा चलते हैं, अगला चैप्टर है my childhood, ठीक है, तो what do you think, ठीक है, ये क्वेश्चन आपको first number, give a reason for your answer, ये क्वेश्चन। सेकेंड क्वेश्चन आप लोग के सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या लिखा है, what characteristics does Abdul Kalam say, ठीक है, he inherited from his parents, ठीक है, अब्दुल कलाम को अपने माता पिता से विरासत में क्या विशेषताएं मिली थी, इसको आपको याद करना है। इसके बाद आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट, वो है what did his father say when he wanted to leave Rameswaram, Rameswaram छोड़ने की बात पर उनके पिताजी ने क्या कहा, इसको भी आपको रेडी कर लेना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो एग्जाम में आता है क्वेश्चन नंबर 5 है, इसको भी आप रेडी कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद देख लेते हैं कुछ और क्वेश्चंस। देखिए इस क्वेश्चन से लॉन्ग आंसर भी आते हैं, तो लॉन्ग आंसर में फर्स्ट क्वेश्चन 2023 में आ चुका, आप देख सकते हैं, इसको लर्न कर लीजिएगा। इसके बाद ठीक है, बस इतनी आपको याद करनी है। इसके बाद आपका अगला चैप्टर है रीच फॉर the top, तो इससे आपको कौन कौन सा क्वेश्चन याद करना है, देखिए मारिया शारापोवा के बारे में है एक क्वेश्चन, ठीक है, क्या लिखा है, why was the holy man who gave Santosh mother his blessing surprise, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट नंबर आपका। इसके बाद जो अगले क्वेश्चन हैं देखिए क्या लिखा है, Why was Santosh Yadav sent to the local school, उन्हें लोकल स्कूल में क्यों भेजा गया, तो ये भी आपको याद कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपके जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, क्या लिखा है, Santosh Yadav got into the record books both times she scaled Mount Everest, what were the reasons for this, ठीक है, ये भी आपको याद करना है। इसके बाद क्या लिखा है, why was Maria sent to the United State, Maria को यूनाइटेड स्टेट क्यों भेजा गया, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका 8 है, what motivates Maria to keep going, ये भी आपको याद करना है, ठीक है। तो इस तरह से आपके क्वेश्चंस हो गए। अब चलते हैं dear student next question, next chapter जो आपका है, क्या लिखा है, काठमांडू। तो इससे भी आपके क्वेश्चन आते हैं एग्जाम्स में। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, Name the two temples the author visited in Kathmandu. ठीक है, लेखक काठमांडू के किन मंदिरों में गए? तो Pashupatinath temple and the Boudhanath temple. ठीक है, ये आपको देखना है। इसके बाद देखिए जो आपका अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 3 क्या लिखा हुआ है, डिस्क्राइब the atmosphere. ठीक है, ये क्वेश्चन भी आपको तैयार करना है कि पशुपतिनाथ में जो एटमॉस्फेयर था, बाहर की अव्यवस्था, चहल पहल के वातावरण का वर्णन करना है। अगला है what does Vikram Seth compare to the cliff of a, ठीक है, ये भी आपको याद करना है। इसके बाद अगला प्रश्न है name 5 kinds of flutes. ठीक है, 5 तरह के बांसुरियों के आपको नाम बताना है। इसके बाद देखिए ये दोनों क्वेश्चन आपके question number 4 and question number 5 दोनों क्वेश्चन आपको तैयार करने हैं। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। How was the atmosphere at Pashupatinath, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जरूर याद कर लीजिएगा। ठीक है, इसके बाद आपका जो अगला चैप्टर है डियर स्टूडेंट, देखिए क्या लिखा हुआ है, why did the policeman stop the party wasterness in the temple. ठीक है, इसको भी आपको याद कर लेना है। अब चलते हैं अगले चैप्टर पे। आपका अगला चैप्टर है If I were you. ठीक है, तो इस चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चन आते नहीं हैं। ठीक है, तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से डियर स्टूडेंट आपके प्रोज सेक्शन से 6 क्वेश्चन आने हैं 2-2 नंबर के। तो इस वीडियो के आप सारे क्वेश्चन जितने मैं बताया हूँ, खासकर शॉर्ट आंसर आप सारे प्रिपेयर कर लीजिए, डेफिनेटली आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।